यह देखेगा उत्तर परदेश सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हुआ है ओफिसल वेबसाइट से यूपी पुलिस की आज जिस रुगूमेंट की बात करना चाह रहे हैं फ्रेंड्स वो है यूपी पुलिस SI and ASI की रिक्रूटमेंट 2021 वीडियो सुर्व करने से पहले दोस्तों वीडियो को कंप्रीट देखेगा तभी आपके सारे डाउट के लिए हो पाएंगे फ्रेंड्स उत्तर परदेश पुलिस की वेबसाइट से यह ओनलाइन मोड की आप आवज दिन कर सकते हैं फ्रेंड्स में एज कैसे डाउनलोड करना है वेबसाइट वर कैसे जाना है फॉर्म कैसे फिल करना है यह कंप्लीट जानकरी इस वीडियो में आपको तो दोस्तों नमस्कार आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जोब इनफॉर्मिशन में इससे पहले आप अभी हमारे चैनल पर नई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगी और बैल आइकन को प्रेस करेगा तो फाइब गॉर्मेंट जोब्स इन मार्च की आप यहां पर किलिक करके इनकी इन्फॉर्मिशन ले सकते हैं यह देखेगा एस बी और ओपन रेली भरती यह ज पोस्ट नेम है वह साइव विजिलेंस है एसाइव किलर्क है साइव अकाउंटेंट से इसमें तीन तरीगी पोश्टेंस हैं फ्रेंट जो केटेगरी बाइज पोस्ट डिस्ट्रिविशन की गई हैं वह देखी गा जेनल की एक से 121 पोस्ट हैं से के लिए 60 पोस्ट हैं ओव कैसे करोगी ओनलाइन मोट से के विलां उनली पूर आवेदन करोगे तो फ्रेंट्स आवेदन कहां से कर सकते हैं और इंडिया कैंडियेटिस में अप्लाइप कर सकते हैं दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरू करना और और कोमेंट्स में हमें लिखके बताना नोगरी का Αिस्तान उत्तर-पर्देश ह sonoda फ्रेंट्स उत्र-पर्देश में कहीं भी आपको नोगरी मिल जाएगे और परिक्षा केंदी पर अपको उत्तर-प्रदेश ही होगा इसमें वेतन की बात करें साहेक पुपनिजक्षक कलर्की जो वेतन होगा, 52 rupes से 20,200 rupes तक ग्रेड होगा और ग्रेड पे जो 2800 गाहे होगा, जो पुलिस पुपनिजक्षण गौपनी होगा, वो 3300 rupes से लेकर 34,800 rupes तक ग्रेड पे होगा, जो इसका 2800 rupes होगा, जो इसकी आवेदन की बात करें, OBC candidate के लिए 400 तेकर सभी उम्मीद्वार के लिए जो आवेदन सुल्क होगा जो फीस होगी इसकी OBC candidate के लिए ST के लिए और SC के लिए और महिला सिरेंड के सभी के लिए 400 रुपेज का आवेदन सुल्क होगा करें दोस्तों वह 21 वर्ष से लेगे 28 वर्ष तक आप इस महाविदन कर सकते हैं आईयो में छोट होगा एज डिलेक्शन जो होगी SC और ST के लिए 5 साल होगा और OBC के लिए 3 साल होगा फ्रेंट्स इसमें जो इलिजिब्टी क्रिटेरिया है इसके फ्रेंट्स जो टेस्ट होगा यह सामवानिय सिर्णी जो हाएंगी वह 168 सेंटीमेटर आपके हाइट होना ज़रूरी है जो रणिंग टेस्ट की बात करें जो रणिंग टेस्ट की बात करें वह वह उना से लेगें चैस्ट और आरक्षित के लिए 77 से 82 सेंटीमेटर तक होना जरूरी है जो रणिंग टेस्ट की बात करें 4.8 किलो मेटर जू होगा वह आप 176 मिनट में लगाने यह पूरत के लिए यह महिलाओ के लिए कि टो पॉइंट 4 kms लगेगा व देगी महिला हो के लिए इस सी जो महीला उमीद वारों की उच्छाई होगी हमान ने के लिए आरक्षित के लिए 147 cm के लिए चलेगी जो इसमें online में जो आपको डॉकुमेंट चाहिए वो लगेंगे आपका आथवी पास की मार्क टॉस्वी की लगा सकते हैं और 12 की लगा सकते हो दीवास पुरमान प्दर चाहिए हो आपको जाती पुरमान प्तर चाहिए पैन कार्ड और आधार कार्ड इसमें आपका आईडी पूरूम में चलेगा फ्रैंट जिसकी इंग्लीज में जानकारी लेना चाहते हो तो यहां पर किलिक कर सकते हैं जैसी ही आप इस पर किलिक करोगा हमारी वेब साइट पहुच जाओगे वहां पे टोटल आपको video के description में डाला हुआ है आप वहां से जाके इसे देख सकते हो विजिट कर सकते हैं फ्रेंट्स जो चैन परिक्रिया होगी फ्रेंट्स लिकित परिक्षा होगी इसमें सब्सक्राइब फिर PST होगी फिर PMT होगी इसमें जो महत्रपूर्ण तिथी फ्रेंट्स में जो आपके आवेदन जमा होगी आवेदन जो आवेदन कर सकते हो एक माई 2021 से आप सुरू कर सकते हैं इस्टार्ट हो जाएंगे आप हमारी वेबसाइट पर इसका लिंक दिया वह है आप महाँ पर किलिक करके ओनलाइन आवेदन यहा होगी फ्रेंट्स जो अंतिम्तिती बुक्तान की होगी वो 31 माई 2021 होगी है अगर आप ने पहले से रेजिट्रेशन कर आगा है तो आप यहां पर लोग इन पर क्लिक कर सकते हैं यह लिंक एक माई से एक्टिव हो जाएंगे अगर आप में ग्रूप जोइन करना चाते हो तो यहां से ग्रूप जोइन कर सकते हो ओफिसल नोटिफिकेशन जानना चाते हो तो यहां आप से क्लिक कर सकते हो इस्टेप बाइस्टेप आप पहुंच जाओगे तो प्रदेश हो यह देखेगा फ्रेंड्स हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरू करना जैहिन जैभारब